वेलकम टू इंस्पायर फिजिस कलाशे इस्पेरिंस आज हम करने जा रहे हैं करंट इलेक्टिसिटी के इंपोर्टेंट क्यूसन यानि दोस्तों हमारे जो विद्धुत दारा है उसके जितने भी दोस्तों इंपोर्टेंट क्यूसन है बनते हैं आपके एक्जाम से करेंगे तो दोस्तों सुरुआत करने जाते हैं हमारे आज इसका पार्ट नमर वन दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दिबा लें जिसे की नए वीडियो की नोटिपिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और शु को बताना कोई मेटल्स है उसको टेमपरेशर को दोस्तों दिये गए केल्यूइन के माझसे यदि बिलो करते हैं नीचे करते हैं तो इसकी कंडक्टेंस का माझस दों इन्फिनाइट हो जाता है तो आपको बताना कि ये फैक्ट क्या कहलाएगा दूस्तों यह जो तर्थे कहल हो जाती है अनतचानक से दोस्तों यह जो गटना कहलाती यह तर्थे कहलाएगा वो कहलाएगा अती चालक यह नहीं सुपर कंडक्टिविटी तो इसका राइटिम सजाएगा ऑपसर नमर डी वाला अब हैने परतिरोध का ताप गुनाग दनातमक है यह दोस्तों आपको बता जाता है तो दोस्तों रेजिस्टेंस का मान भी बढ़ता है बलकि दोस्तों मार जो सेमीकंडक्टर रहनी अर्थ चालक होते हैं यह विद्व तबकर्ट होते हैं उनके लिए क्यों की लिए और विदू तबकर्टे के लिए क्यों नेगे तो इसका राइटिस हो जाएगा और दी वाला उप्शन है दोस्तों वेदू तब कट्टे और इसका बीजो परतिरों को ता वो था नेगिटीव होता है तो इसका राइटिम सुझाएगा उपसा नमर सी वाला अब आपके लिए नेक्ट कुछाने किसी दातु का विश्ट परती रोद निवर करता है यह दोस्तों मार जो स्पेसिक रेजिस्टेंस होता है मेटल्स का वो आपको बताना है किस पर एफेक्टेड होता है और किसके दूआर लएवर नेिवर होता है दोस्तों यानी रहकए एंब्व्य बलेश्टेंस या परती रोगततों होती है वह केवल्य दोस्तों मेटल्स होती है उसकी नेचर यानि दात्यू की प्रक toolkit करता है और वो दूसके साथ derechos पर डिपर सब्सक्राइब करता है क्योंकि हम घानते की रोट परतिरोत का मान बढ़ता है तो इसका राइटेंस होती हमारी वो किस पर डिपेंड करती है अब है ने किसी अर्द चालक में किसके अनुगमन के कारणे धारा का परवा होता है यानि दोस्तों आपको बताने को मारो सेमी कंडेक्टर होता है उसके अंदर दोस्तों इलेक्टिक करनेंट होता है वो किसके कारण पाया जाता है तो दोस्तों इसका राइटिम सुझाएगा ऑप्शन नमर बी वाला यानि दोस्तों जने विद्धु छेतर की तिर्वता तथा इलेक्टोन के अनुगमन वेग में संबंद होता है यह दोस्तों आपको बताना है कि हमारे जो ड्राप्ट वेलोसिटी होती है नहीं वीडी एवं दोस्तों मारे जो इंटेसिटी ओफ एलेक्टिक फिल्ड होता है उन दोनों के में रिलेशन बताना कितना होगा अनुगमन बेग यानि ट्राप्ट वेलोसिटी होती है इंटेंसिटी फिल्ड यह विदू krij पेटर की 3T कि कि कैसे फर्पोर्चनल होती है तुछ उसका रायटे मुझेश हो जाएगा आपस नमर एह वाला अब आपके लिए नेट कुछ ने सड़ीयों के के दिनों में की अपेक्सा गर्मियों के दिनों में कार के इंजन को चालू करना सरल होता है क्योंकि यह दोस्तों मारा जो कार का इंजन होता है उसको सद्धियों की तुलना में गर्मी के दिनों में जो स्टार्ट करना है दोस्तों इजी रहता है तो वह क्यों रहता है दोस्तो तो इसका आपको बताना है कि रेजिस्टेंस परतिरोद होगा वो किस परकार से तापर डिपेंड करता है कि जिसे की गर्मियों में अचानक अधिक इजली वह स्टार्ट हो जाती है तो इसका राइटिम सजाएगा ऑप्शन नमर एवाला एंड दोस्तों मार जो इंटरनल तो ऐसे नमर एवाला क्योंकि बेट रिका जो आंतिक परतिरोद होता वह टेंप्रेशर के साथ क्यों जाता है डिक्रीज यो जाता है तो इसका राइटिम होजाएगा और अप्शन बार मोता है वह आपको बताना है तो हम जांते हैं जो वन अपर र हैं इस को अपन कहते हैं चालगता या दर्खना यान की परतिरोत के वितकरम को क्या कह जाता है चालगता और इसका जो दर्शित करते हैं वो करते हैं अपन जी से दोस्तों याद इसका राइटरिस होजाएगा उप्सन नमर एवाला निक कंडक्टेंस से अब है नेस्ट क्यूशन आठवा इस क्यूशन की नियम का आंसिक पालन करता है यानि पार्टली यानि ओबे करता है और सी ऑप्सन में आपको दिया हो कि दर्वे के लिए धारा और विवांतर में कुछ संब्दी नहीं होता और डी है इनमें से कौर नहीं देखिए दोस्तों मारा जो लिक्वीड होता है वह याद रखना होता है दोस्तों उसका आंसिक रूप से पालल करता है तो इसका राइटिंस होता है ऑप्सन नमर बी वाला क्योंकि दोस्तों यदि अपने लिक्वीड के लिए वी एवं आई के मद्दे गराप कीज़ते हैं दोस्तों इसका गराप नहीं होता लेकिन दोस्तों के वाल देख सब्सक्राइब करता है लेकिन दोस्तों यह क्या होता है कि आंशिक रूप से पार्लान करता है लेकिन वह पूर्णतर नहीं होता है तो इसका राइट नहीं सब्सक्राइब करने लग जाता तो किसी तार का cc в 0 डिग्री से सब्सक्राइब करता है इन दोस्तों कोई आपको को वायर दिया हुआ है और उस वायर का टी टेमप्रेशर एवं 0 डिग्री से टेमप्रेशर पर जो रेजिस्टेंस होता है उन में समंद बताना है कितना होता है दोस्तो इसका राइटियोंस होताएगा option नमर A वाला यहनि दोस्तो मारा जो T10 पर resistance होता है उसका फोर्मूल होता है 0 degree Celsius पर उसका resistance है और कोस्टेक में इसके multiply में होते हैं 1 प्लस alpha T दोस्तो यहाँ पर alpha T होता है हमारा temperature coefficient of resistance एवं T होता है यहाँ पर temperature तो इसका जो राइटियोंस हो जाएगा वो जाएगा option नमर A वाला अब आपके लिए next question ने इसमें आपको दिया वाला है कि एक विद्धुत तार किसी इविद्ध वाहग वाले से जोड़ा जाता है पत्थ में एमिटर में मापने के लिए धारा आई है और उसका रपरतिरोद IR है यह दोस्तों आपको दिया हुआ है कि कोई हमारा एक एविद्ध वाहग वाला दोस्तों तो सेल है उससे कोई एमिटर जुड़ा वाहँ और उसका रेजिस्टेंस आर है उससे बरवाई तोने वाली दारा आई दी वही है तो ओम के नियम के अनुसार इन तिनों में आपको सम कोटता होती है वो समानपाति होती उसमें रेजिस्टेंस में पर रहेति होने वाली दारा के वो दोस्तों को समौनपाती चिन हवाँ को टह जाता है तो एज़ुक्ल जाता हमारा ये समावनपाती दिस्क तराँक लगाया जाता हूं रही होता हुँ तो इस परकार से दोस्टों मारा जो इजेगल यद दारा गनतो जे तथा विश्ट परतिरोद के के मद्द परस पर संब्ध उता है है यह दोस्तों आपको बताना है कि मारे जो इलेटिक इंटेंसिटी एवं जो इलेटर करन्ट डेंसिटी जे एवं जो इस्पेसिक रेजिस्टेंस के अंदर जो रिलेशन होता है दोस्तों याद रखना जो हमारा स्पेसिक याणि रेजिस्टेंस होता है कि इसका फोर्मूल होता है J upon me E दोस्तों इसके द्वारा अपन प्राप्त कर सकते हैं कि जो E is equal to प्राप्त होता है में वो प्राप्त हो जाएगा J upon me K तो इसका राप्त हो जाएगा उप्चन नमर A वाला में किसी दात्व के तुपड़े पर विधुत विद्वांत आरुपित नहीं किया जाता है तो मुख्ट इलेक्ट्रों का माध्याम वेग होगा एए हमारा कोई यानि यह वायर का टुकड़, अनि कॉँटक्टर का कोई टुकड़ रहा है उस पर दोस्तों एदी विभानता आरूपित नहीं किया जाता है यह वोल्टेज इस आरूपित नहीं किया से उसे तो यहां से छूंसे हैं जो स्षूर्ण गया युला नि क्या होता है पर पॉस्च मेरे होता करना परती करना तर झालते मैरें उसकी सब्कृपर कंडेक्ट बाले यहां क्डेटिवट्डि आपको पता ची उतीन होती है चालक अ entrar passionate resistance कमाइट जीरो होता है, तो हम जानते हैं जो चालक तो होती है, इभायोज होता है, तो जदि आधी आर कमाइट जीरो रखते हैं, तो इसकी जो चालक ता कमाइड पराप्त होता है, वह में infinite पराप्त होता है, तो इसका राइटियों सुझाएगा option number A वाला, यानि अती चालक पदात की चालगतों होती है वह कितनी होती है इनफिनाइटे अब हने इस्ट की सन एक निसीत लंबाई के एलुमीनियम के तार को खीच कर उसका व्यास आदा कर दिया जाता है तो उसका प्रतीरोद हो जाएगा यहीं को आपको दिया कोई खींचने की यानि इस्तिती होती है यानि उसको ड्राव यानि ड्राप किया जा रहा है तो दोस्तों जो रेजिस्टेंस होता है वह मारा इनिवर्सली प्रपोर्सनल होता है आर की पावर और के दोस्तों जो मारा इसकी रेडियस होती है उसकी पावर और चाहर के विक्त पार्ट होता है यह दोस्तों इसके तार कुयेंus क्यान है जेए हैं इसकी पौर करेंगे। अब करेंगे।, इसको आगी अपन सुल करेंगे। तो यह क्या हो जाएगा। 2 की प्रावर हैधी दोष्ट चार करेंगे। तो जो 해주 aları यह रelaगा। वो उपर चाहेगे यहं पूर पर 6 है। और अपन में क्यों आर की पावर चार यानिए दोस्तो पहले का कितनों हो गया सो लगुन है तो दोस्तों सघ्रति की ते जएगा कृति कि क्डिकटर है उसका यह तेपने बड्राद पटा और इंकृशड़र दिया का option number A वाला यानी सरांती काल कम हो जाता है दोस्तों क्योंकि हम साथ है जो वी आरेमस होता है मुटिलेटर नों का वह रूट टीच क्या होता है समाहन पाती होता है तो जैसे ही टेंपरेट्स को बढ़ाए जाता है तो दोस्तों का मान बढ़ जाता है और वी आरमस का मान बढ़ने के कान दोस्तों सरांती काल होता है यानि जो रिलेक्शन होता है नी टो होता है दोस्तों इसका मान क्या हो जाता है कम हो जाता है यानि वी आरस का मान यादी टेंपरेश के बढ़ाने पर बढ़ेगा त हम जाते हैं दोस्तों रेजिस्टेंस होता है वो राइनी टो के विद कमान पाती होता है यदि टो कमान कम हो रहा है तो रेजिस्टेंस कमान बढ़ जाएगा यह दातु का बढ़ानी परतिरोद कमान बढ़ता है वो क्यों बढ़ता है क्योंकि सरांती का लैनी टो कमान कम हो जा नोन ओम रेजिस्टेंस है यानि दोस्तो अनॉमिय पदार्थ है तो इसका राइटियों सुझाएगा ओप्सन नमर सी वाला इन दोस्तो जो डायोड होता है वो हमारे ओम उनके नियम का पालन नहीं करता है निकि इसका जो वी एवम आई का गराप खींचते हैं तो दोस्तो मार एरेक के पराप्त होता है निसीदी रेका में पराप्त नहीं होता है यानि यह हमारा कौन सा है अनॉमिय पर दितोत का उधारन होता है डायोड तो इसका राइटियों सुझाएगा ओप्सन नमर सी वाला अब हरनेश्ट किसने ओम का नियम सत्य होता है दोस्तो आपको बताना का मान भी बढ़ जाएगा दोस्तों जो इस रिजिस्टेंस का मान बढ़ने पर जो वी आई के मद्दे जो सिद्धी रेखा में गराप होती है दोस्तों अधिक टेंपरेचर पर क्या होती है कि यह इस परकार से दोस्तों वकराकार हो जाती है यानिक अधिक टेंपरेचर पर रही कंड़क्टर के लिए यह होता है ओम स्लो तो इसका राइटम सुझाएगा उपसन नमर एवाला अब है नेस्ट कुछ ने निमन में से कौन सा कथन असत्य है नि दोस्तों इसमें आपको बताना है कि यह चार स्टेंटमेंट दिये हुए हैं तो कौन सा स्टेंटमेंट आप को अंकि असत्य हैंनि दोस्तो इनक्रेक्ट है तो पहला निक थना आपको दिया हुए चालकता परतिरोड का वियुत करमा है Тथा इसको साइन वह पा जाता है तो दोस्तों जो दोस्त नमार चालकता निक जो रेजिस्टेंश का इंवरस होता है उसी को पन चालकता कहते हैं Bell जी से परदेशित करते हैं और दोस्तों इसका जो मातरक होता है साइमन या सिमेंस होता है अब हाँ आपके लिए दूसरा ओपसने यानि दूसरा करता ने ओम का नियम बहुत कम और बहुत अधिक ताप मान के लिए उपएगी नहीं होता है क्योंकि दोस्तों जो बहुत कम नहीं करते हैं तो इसका यह भीह हमारा सत्र है तीसरा पिए आपको देया वाकि ओम का निए अर्थ चाल्कों के लिए उप यह क fighting में क्या दिया हूँ है अब आपके लिए नेश्ट क्यूशन नेश्ट क्यूशन देखते हैं अपन गुनी स्वा इसमें क्या दिया हुआ है कि यदि कोई चालक तार के लंबाई दुगनी कर दी जाए तथा इसका अनुपरस्त काट भी दुगना कर दिया जाए तो पर तिरो दोगा दोस्तो हम जाते ह है जो रेजिस्टेंज का फोर्मिल होता है और हमारा जो आर्टू अपन में और वन हो जाएगा तो टो एलके समान पाती हो धो यह अनुपर काट के तो यह मारा जाएगा A1 upon me A2 दोस्तों यहां पर क्या क्या है कि दोनों को ही दो गुना कर दिया गया है तो दोस्तो यह दि L2 की जगह अपन 2 L1 रखेंगे और A2 की जगह भी अपन 2 A1 रखेंगे तो दोस्तों मारा 2 से 2 cancel हो जाएगा L1 से L1, A1 से A1 दोस्तों मारा जो R2 upon me में आरवन प्राप्त हो जाएगा वह कितना प्राप्त होगा वट यह नीहारटू इस एकोल टू प्राप्त हो जाएगा आरवन दोस्तो उस्कारण दोसरी-स-ार्थ-शूर्वर्ग मांगे अहिनरे अध्यादD तो इसका राइटियों सदाएगा उपसा नमर C वाला है विले रिमेंस दा सेम अब है नेस्ट क्यूस्टने लोहे की परतिरोदक्ता एक गुना 10 की पावर माइनस 7 ओम मिटर है एक विशेस मोटाई वर लंबाई के तार का परतिरोद एक ओम है यदि तार का व्यास वोँर लंबाई दोनों 2 गुना कर दिये जाएं वो आपको ये दीवीए एक ओम है दोस्तो इसकी मोटाई को और इसकी लंबाई को चेंस किया गाया है तो आपको बताना कि नई थाएट यदोस्तों इस पैसिक हीट एनि रेजिस्टेंस क्या होगा दोस्तों याद रखना जो हमारी रेस्टिविटी होती है वो केवाले जो मेटल्स होती है उसके नेचर पर डिपेंड करती है नि दातु की परकर्थी पर डिपेंड करती है बलकि इसके आकार या आकर्थी पर डिपेंड नहीं करती तो इसका र खीज कारे 0.1% लंबाई बढ़ा दी जाती है तो इसमें परतिशत परव्यत्रण उगा दोस्तों यहां पर हम जाते हैं कि जो यहं दोस्तों की इसका बढ़ाया जाता है तो जो रेजिस्टेंस वालिस्वार के समान पाती होता है यदि दोस्तों इसको वैसे ही बढ़ाया जाता है बिना खिचे यदितार के लंबाई को बढ़ाया जाता है तो उस कंडिशन में जो R वो समान पाती होता है वो L के समान पाती होता है दोस्तों यहां पर हमारा और रेजिस्टेंस हो जाएगा एली स्कॉार के परपोर्सनल हो जाएगा दोस्तों यदि इसके अंदर प्रतिस्थ प्रिवतन निकालेंगे तो आपको निकालना आतों गया दिपावर में तो डेल्टा आर इस इकॉल टू जाएगा डेल्टा एल अपॉन में एल एल तो यह मारा जाएगा 0.02 परतिसेंट तो इसका रायटेंस हो जाएगा और प्रतिस्थ परिवतन कितना हो जाएगा 0.2 परसेंट है दोस्तों यहां पर 0.1 है तो यदि 2 को 0.1 से मल्टिपला करेंगी तो यहां पर एक और 0 नहीं है गा ओनली 0.2 परतिस्थ इपराप्त होगा तो इसका रायटेंस हो जाएगा ओप्सन नमर ए वाला अब हैंनेश्ट किसेंट निम्न कथन में से कौनसा सुतर ठीक नहीं है यानि दोस्तों आपको यहां पर 4 सुतर दीवे हैं चार स्टेट्मेंट दीवे हैं कौनसा नोट और निक करेक्ट हैं दोस्तों करेक्ट नहीं है वो आपको बताना है दोस्तो पहला उप्सन आपको दिया हुआ है एक वॉल्ट को यदि एक कुलाम से मल्टिप्लाइ करते हैं तो एक जूल पराप्त होता है दोस्तो बिल्कुल सही है क्योंकि हम जाते है W is equal to होता है V Q होता है QV होता है दोस्तो यहाँ पर यदि एक वॉल्ट को एक कुलाम से मल्टिप्लाइ करते हैं तो एक जूल हमें कारिया पराप्त होता है B उप्सन आपको दिया हुआ है कि एक वॉल्ट इन्टू एक एम्पियर है इक्वाल टू में 1 जूल पर सेकिंड है दोस्तो घूल पर सेकिंड पावर का पवॉमेल होता है और यह इक वॉल्टकों एक एक 1 एम्पियर से मल्टिप्लाइ किया जाता है तो एक जूल पर शेकिंड एमें सक्टी प्राप्त होता है तो बिवाला उप्सन भी हमारा सभी है दोष्य वाली ओप्सन में क्या दिया वाक्याजी एक रॉल्ट को एक वॉट से मल्टिप्लाइ करते हैं तो एक अच्चूस क्थ प्राप्त होता है दोष्टों यह हमारा गल्त है क्यूंकि हम जाते हैं कि जो एक अच्चूसक्त्ती आनु के ऐच्चप I up होता है दोस्तों इसको किसी वे वोर्ट से मल्टिप्लाइ नहीं किया जाता है बलकि 746 वोर्ट के इजूकल्टू यह हमारा एक HP होता है यहाँ पर हमें दोस्तों यह जो शुतर दिया वाँ है ठीक नहीं यानि गल्त है तो इसका राइटिंग सजाएगा ओप्शन नमर सी वाला अब नेश्ट किसने जब किसी चालाकि में दारा बैती है तो इसे गुर्जनने वाले लेक्टोनों का अनुगमन वेग के परिणामी कोटी का होगा यानि दोस्तों आपको बताना कि कोई हमारा कोई कंडेक्टर है उसके अंदर जो हमारे फिरी लेक्टोन है यानि दोस्तों वो किसी ड्राप्ट वेलियूसिटी से यानि मोसन में है तो आपको बताने कि जो ड्राप्ट वेलियूसिटी होती है उसके दोस्तों जो कोटी होती ह क्या हुआ क्यों गया निए उसका ओर बताना है दोस्तों हम जानते हैं उसका जो ड्राप्ट अनुगमन वेग की कोटी होती है दखना दसकी पावर माइनस चार मीटर पर सेकेंड की होती है यदि उसको सेंटी मीटर में चेंज करेंगी तो वह क्या हो जाएगी दस की पाउर माइनिस दो सेंटी मीटर पर सेकेंड तो इसका राइटिम सो जाएगा अपसा नमर बी अब हाप के लिए ने स्टुरिशन चोईस हुआ यदि एन ए टो और एम करम से इलेक्ट्रोन के गनतुए आवे सरांतिकाल दर्वमान को परदेशित करते हैं तो तार का परतिरो जिसके लंबाई एल उच्छितर पर एल ए है यह होगा एंग दोस्तों आपको रेजिस्टेंस बताना है जिसकी सरांतिकाल ए इलेक्ट्रोन गनतुए एवं आवे स एवम दर्मान 6 दरफल एवं लंबा या आपको दिया वा हो दोस्तों हम जाते हैं आर दूकर कोंसरा हुटा है जो हो यहाद रहरा जो डोरो प्टार ममुल ऑटा करें उता हो पिर पण आल शारो और दूपाय को माओे और तो दों दो यह जो फोर्मूला था मारा एशन वाले फोर्मूले से मिल रहा है तो इसका राइटिंग्स होजाएगा और नमर यह वाला यहनि दो रेजिस्टेस का फोर्मूल होजाएगा वह M L N E upon में N E square toe into A हो जाएगा तो इसका writing हो जाएगा option नमर A अब हैने इस क्यूशने 25 किसी चालक तार में दारा आई परवाहित होने पर मुक्त इलेटोनों का अनुगमन वेग है यदि उसी दात्यों के में परंतु अनुप्रस्त काट के सेतरफल के तार में टू आई धारा हो तो इलेटोनों का अनुगमन वेग होगा यहनि दोस्तों आपको बताना है कि कोई एक चालक तार है उसमें आई धारा परवाहित हो रही है तो मुगत इलेटोनों का जो अनुगमन वेग है यहनि दोस्तों ड्राप्ट वेलोसिटी है वो आपको वी दी हुई है यहनि दोस्तों उसी दात्यों में लेकिन उसका जो अनुप्रस्त काट है दोस्तों उसको क्या किया गया है दुगना यहां जो तार के अंदर दारा है दोस्तों वो भी दुगनी कर दी गई है तब उसको जो ड्राप्ट वेलोसिटी होगी लेक्टोंस की वो बतानी है कितनी होगी देखिए दोस्तों जो वी का फोर्मूल होता है अब यहां देखना आए अपन में इन इए ऋता है यह वी डी इस इकल टो ता आई एक्वान में अइन इए यह दि दोस्तों आई को दो ऐनि मॉल्टिप्लाइब किया जाता है था है यह दो आई किया जाता है तो उपर से दो दो गुना हो जाएगा वो दोस्तों यह दी अपर यह परवरतिर रहेगी क्योंकि अनुपरस्त काट के निए कुछ दोस्तों यह कमान पाती होता है और दारा के शम्मान पाती उता है यह दोनों को ही दो पिना किया गया है तो डोसी दो कैंसे लोगा और जाएगा और जो वोगी यदि उसके अंदर से करंट 4.8 एंबियर फॉलो कर रहा है दोस्तों हम जानते हैं कि जो करंट होता है वह एक सेकिंड के प्रवाइद वाले आवेश होता है तो दोस्तों इस कि तार्च यह जोने कि एक सेकिड में प्रवाइद वाला आवेश कितने हो जाएगा 4.8 कुलाम हो जाएगा और हम जानते हैं दोस्तों एक इलेक्टोन पर जो चार्ज होता है वो 1.6 गुना 10 की पावर माइनस के गुनिस होता है यदि दोस्तों 4.8 कुलाम के अंदर इलेक्टोन की संक्या आपको ग्याद करनी है तो इसके दोस्तों अपने इलेक्टोन पर जो चार्ज होता है उससे डिवाइड कर देंगे तो हमारे जो इलेक्टोन की संक्या वो निकल कर आजाएगी यदि 4.8 को अपने 1.6 गुना 10 की पावर माइनस गुनिस से अपने इसको डिवाइड करेंगे तो हमारा निकल कर आजाएगा 3 कुना 10 की पावर गुनिस है यानि कि दोस्तों मर्जो इलेटरन की संक्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी 3 कुना 10 की पावर गुनिस तो इसका राइटिम सोजाएगा उप्सन नमर A अब आपके लिए 27 वा क्यूसे ने की एक दात्यू के तार के लिए अनुपात वी अपोन में आई यानि वी आरूपीत वी बांतर है याम आई दारा है तो ताप के साथ यानि दोस्तों किस प्रकार से यानि चेंज होगी वो आपको बताना है दोस्तों पहला उप्सन आपको दिया वाकि तार पर डिप्रण नहीं करती है बी उप्सन है तार के साथ बढ़ता है सी उप्सन है ताप के साथ गढ़ता है वा डी उप्सन है कि धातु की परकरती के अनुषा ताप बढ़ने के साथ बढ़ता है या गढ़ता है दोस्तों इसका राइट इम सुझाएगा आपसर नमर B वाला यहनि ता बढ़ने पर बढ़ता है क्योंकि हम जानते हैं दोस्तों ओम का नियम होता है वो क्या होता है कि V समान पाती होता है IK तो यहां से अपन देखते हैं कि जो V is equal to होता है दोस्तों हमारा R आई हो जाता है और यहां पर पर देखते हैं कि जो V upon में आई होता है दोस्तों वो किसके equal होता है R के तो दोस्तों हम जानते हैं जो R होता है यह समान पाती होता है TK तो इस परकार से V upon में आई हो जाएगा वो किसके समान पाती हो जाएगा TK यदि दोस्तों temperature के मान को बढ़ाया जाएगा तो जो we upon me I का मान होगा वो भी इसके साथ बढ़ जाएगा क्योंकि ये इसके समयन पाती होता है तो इसका rating उस हो जाएगा option number B यानि यदि temperature के मान को increase के दिया जाता है तो we upon me I का जो हमारा मान पराप्त होगा बताना कि temperature के साथ किस प्रकार से depend करता है तो दोस्तों मैंने आपको इससे पहले वाले जो क्यूशन है उसके अंदर क्यूशन में बताया था कि जो दोस्तों सरांतिकाल होता है तो वो क्या होता है कि temperature के साथ यानि विद का मान पाती होता है तो इसका का टेंप्रेशर का मान बढ़ा जाएगा तो वी आरमस का मान बढ़ता है लेकिन यदि वी आरमस का मान बढ़ता है तो टो का मान कम होता है यह कि टेंप्रेशर के बढ़ने पर जो सरांतिकाल होता है वो क्या हो जाता है घट जाता है तो इसका राइट इंसर क्या हो जाएगा ऑप्चानमर वी वाला दो इसी क्यूशन के साथ आमारा आज का वीडियो कंप्लियुट होता है दोस्तों हमारे जो अध्याइस क्यूशन कंप्लीट कर चुके हैं इसके बाकी क्यूशन वो अगले वीडियो में कर लेंगे दोस्तों, आज के जो सभी किशन हो, आप को कैसे लिए दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएगा दोस्तों, मार जो कल आएगा, वो मारा मौक टेस्ट दीती होगा और इसके बाद में इसका पार्ट टू आ जाएगा तो जाहीं हीं दोस्तों